स्केल कमांड और देखते हैं कि स्केल कमांड तो यूच्पल के अंदर इस तरीके से बहत्रीन किसंद आप्जेट्स को डिफरेंट साइजेज में कंपर कर सकते हैं स्केल कमांड का उतिलाईवाजेश्ञ यह है का सबसे पहले आपने यहां से लीने हैं यह वालाmost icon करने जिस पर कमांड शांक किसे से कहन अ कामांड कर ब्रबाद साइज स्केल का option करेंगे यह भी हो सकता है, कोई भी बेस्ट पॉइंट आपने यहां से बताना नहीं, जैसी आप इसका बेस्ट पॉइंट बताएंगे, तो फिर यह object इस तरह से बढ़ा भी हो सकता है, और छोता भी हो सकता है, तो आइए इसको समझने के लिए, सबसे पहले हम एक measurement के तरह इसको करने क कोशिश करते हैं, मैं अभी step कर रहा हूँ, और इसकी object के 3 copies बना रहा हूँ, तो मैंने यह असे लिए copy command, और copy command लेने के बाद, मैंने इसको यह उसको select किया, और select करने का इंटर किया, और इसकी एक copy, क्योंकि मैंने इसके बराबर में और को mode on करके, अंड्रो कर दी, तो मैंने यहां से लिए scale command, object में यहां पर select किया, select करने के बाद इंटर किया, और base में ने इसका यहां पर से खुल भी object बता देना है, यह मैंने सफैस बता दिया, and then यहां पर आपके 1, 2, 1.25, 1.5 values आपने पुट कर दिया, सबस्तों भी यह object उसके मुताबिक ओड़ा बढ़ा करना है, यहां से scale command set किया, और यहां select किया, मैंने इसको दुबार अपर अपर किया, and base point दुबार से बता दिया, and 0.5 की entry मैंने यहां से लिखी, 0.5, 0.5, 0.5, 0.5, 0.5, 0.5, 0.5, 0.5, 0.1, 0.3, 0.75, 0.5, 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 0.5 different sizes में convert कर सकते हैं, इसके लाब अगर इसको आप rectangle के तोर पर यूज़ करना चाहें, तो भी कर सकते हैं, let's suppose अगर मैं इसी object की तोचार copies all ले लू, यहां पर आगी की तरफ, तो मुझे इसको करने में असारी हो जाएगा, तो यहां पर मैंने click किया, और यहां से copy command को उज़ select के और इंटर कर गया, और यहां से मैंने a core object की clothing copies लेकर ट्रॉब कर ले, और आईए, अगर skip कर हम scale command को rotation पे यूज़ है, select के enter, और base point में इस corner पे लिया, देखिए अब यहां से आप इसका जो बता रहा है, तो आप इहां पर इसका बता रहे हैं, कि आपने scale कहा 0.25, या फि कर दिया, फिकि देखिए उससे भी छोटा होता चला जाएगा, अब इसका भी half हो गया, अच्छा, इसी तरीके से, एक और example लेते हैं, यहां पर, इसी जी, तो मैं यहां पे table को लांश्टर लेता हूँ, और table design को लेता हूँ, अब यह table में बास different sizes भी नहीं है, तो मैं इसक इसको 0.5 कर रहा हूँ, इसका आप हो गया, और दुबारा से scale command को लेकर, select करके, और इसको मैं इंटर किया, और यहां पर clip करके, बिरे इस टार्टोरा size 1.5, जो उससे double size से convert कर सकता हूँ, इस तरह बड़े असानी से, मैं अपने एक ही object को create करके different scales के हैसाफ से रख सकता हू scale command को इसके माल करते हूँ, चोटे या बड़े options को convert कर सकता हूँ, इसी तरह से आप इसकी practice करते देख लें, और इसको उच्छे से समय लें, अलाहाँ